हाय स्टूडेंट, मैं SunderPal BROR, assistant professor in botany, government college Nohar. आपका स्वागत है आनंदम ग्रुप में। और ये जो ग्रुप बना हुआ है ये एक विशेष कार्यक्रम के लिए बना हुआ है। आज जो मैंने ग्रुप में आपको एक लिस्ट डाली है, उस लिस्ट के अंदर बच्चों के नाम हैं। उस लिस्ट में रुखसार नाम से शुरू हो रही है और वाई तक है लास्ट में, यानी अल्फ़ाबेटिक नाम जो आर से शुरू हो रहे हैं और वाई तक हैं। तो आर से रुखसार का नाम है, रुखसार के बाद जो नाम आ रहे हैं ना वो, और उसके बाद वाई तक जो नाम है। तो कहने का मतलब लगभग 600 कुछ नंबर क्रमांक है उसका, वहाँ से लेकर के जो 890 तक हैं, 890 तक, वो बीए फर्स्ट ईयर के जो हैं वो मेरे अंडर में बच्चे हैं। अब ये आनंदम है क्या, इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। आनंदम एक सब्जेक्ट लगाया गया है जो मुख्य रूप से जो आपकी जो बीए फर्स्ट ईयर है उसके लिए और एमए फर्स्ट ईयर है या एमए जिसको प्रीवियस कहते हैं उसके लिए एक सब्जेक्ट है। और ये एक नया सब्जेक्ट शुरू किया गया है और उस सब्जेक्ट का नाम जो है वो आनंदम है। जैसे मैं आपको अभी आपको बताता हूँ कि जो आनंदम है वो एक सब्जेक्ट है। अब ये सब्जेक्ट जो है बीए फर्स्ट ईयर में लागू होगा आपके, और लागू हो भी चुका है। इसके अंदर आपको इस सब्जेक्ट का नाम आनंदम क्यों रखा गया, इसके पीछे एक लॉजिक है। लॉजिक ये है कि जैसे हम जो भी कार्य करते हैं पूरी दिनचर्या के अंतर्गत सुबह से लेकर के शाम तक, तो कुछ इस प्रकार के कार्य किए जाएं कि जिससे अपने को आनंद की अनुभूति हो, यानी कि अपने को आनंद हो, खुशी हो, इस प्रकार कार्य किए जाएं। जैसे सुबह उठते हैं अपने, तो अपने जैसे प्रथम गुरु जो होती है ना वो माता होती है, तो हम माता पिता जो हैं उनके चरण स्पर्श करें। तो हम जब माता पिता के चरण स्पर्श करते हैं सुबह उठते ही, तो उससे क्या होता है कि हमें आनंद की प्राप्ति होती है। तो ये भी एक आनंदम सब्जेक्ट का एक भाग है। इसी प्रकार जैसे मान लीजिए गरीब हैं, ऐसा आए हैं, उसकी हमने कहीं सहायता कर दी, तो उससे क्या होता है कि अपने को आनंद की प्राप्ति होती है। गरीबों की सहायता कर दी, या कोई ज़रूरतमंद है किसी भी तरह से उसको हम अपने कैसे भी, जैसे ये ज़रूरी नहीं है उसको पैसे से भी सहायता करें, किसी की भी किसी भी तरह से हम हेल्प करते हैं जो सहायता योग्य हैं और उसकी हम हम सहायक बने उस सहायता में, तो उससे हमें अपने को क्या होता है कि उससे खुशी प्राप्त होती है, खुशी आनंद की अनुभूति होती है दिल से। तो उस प्रकार का एक सब्जेक्ट है आनंद। अब हम ऐसे कहें कि सर इस ये सब्जेक्ट को आगे चलाना कैसे, चलाना ऐसे है कि आप ध्यान से सुने कि आपको एक डायरी मेंटेन करनी है, एक डायरी बनानी है। अब डायरी में आप क्या करें कि एक जैसे अपने फोटोकॉपी करते हैं ना, उसका जो पेज होता है ए फोर साइज का, तो ए फोर साइज के जो पेज हैं लाइनदार वो ले लें आप।
उस लाइनदार पेज में 15 नवंबर से लेकर के और कंटिन्यू आपको वो डायरी मेंटेन करनी है कि 15 नवंबर को आपने कौन सा एक कार्य किया जिससे कि आपको खुशी अनुभव हुई। जैसे उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताता हूँ कि आप आगे से जैसे स्टार्ट करें कि जैसे मान लीजिए हमने पक्षियों को दाना डाल दिया या किसी पेड़ में पानी डाल दिया या कहीं पर कचरा पड़ा था और हमने दो चार जनों ने इकट्ठा होकर के या सिंगल कोई पर्सन ने इकट्ठा जो है उसने वहाँ से उठाया और उस कचरे को मतलब क्या है कि कूड़ादान में डाल दिया, या हमने गाँव के अंदर इस प्रकार कहा कि भाई बच्चों को पढ़ना चाहिए, या हमने किसी गरीब बच्चे जो हैं उनको किताबें दे दी, या जैसे मान लीजिए कि अब सर्दी का मौसम चल रहा है तो कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनके पास बिल्कुल भी जो पहनने के जूते वगैरह नहीं हैं, तो किसी को पुराने या नए जैसे भी हैं उन बच्चों को जूते दे दिए। तो इससे क्या होता है कि इससे फ़ायदा होता है उनको और वो उनके अपने लिए क्या है आनंद की प्राप्ति है। तो ये चीज़ें हैं उस एक डायरी जो आपको मेंटेन करनी है उस डायरी में लिखना है। जैसे आप क्या करें कि एक ए फोर साइज़ का जो पेज होता है उस पर स्पाइरल बाइंडिंग करवा लें, उसके अंदर एक बार एक आप पचास पेज ले लें और पचास पेज लेकर के और जो डेट वाइज डाल दें। जैसे एक पेज नंबर एक है तो एक नंबर पेज पर आप दिनांक लिख दें, जैसे पंद्रह नवंबर है तो पंद्रह नवंबर ऊपर ही ऊपर लिख दें, फिर पंद्रह नवंबर पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, पाँच हो गए ना, तो पाँच दिन का एक पेज पे आ गया। फिर बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस ऐसे लगातार पाँच दिन का अगले पेज पर, फिर पाँच दिन का अगले पेज पर, हर पेज के ऊपर आपको पाँच दिन का काम लिखना है। कहने का मतलब पंद्रह नवंबर से लेकर के कंटिन्यू आपको ऐसे लिखना है कि आपने रोजाना कौन सा एक कार्य, कम से कम एक कार्य तो लिखें। हो सकता है आप ज्यादा कार्य कर रहे होंगे जिससे आपको क्या कि आनंद की प्राप्ति हो, तो वो आपको लिखना है। वो जो डायरी है उस डायरी के बारे में, वो डायरी का आप कहोगे सर उस डायरी का क्या करना है, वो डायरी वो आपकी एक फाइल है, वो एक है प्रैक्टिकल फाइल है। उस प्रैक्टिकल फाइल के अंदर आपको उसी के आधार पर वो जो सौ नंबर है ना, उस प्रैक्टिकल फाइल के आधार पर भी मिलेंगे और वो जो प्रैक्टिकल फाइल है उसकी जांच हम करेंगे। जैसे अलग अलग ग्रुप में मैं बनाए गए हैं। अब कुछ बच्चे ऐसे कह रहे हैं कि सर हमें इस ग्रुप में नहीं जोड़ा गया, तो मैंने आपको पहले बता दिया क्या था कि रुखसार नाम से हैं जो ग्रुप स्टार्ट हो रहा है, आर से आर से लेकर के वाई तक मेरे पास हैं और अन्य जो लेक्चरर्स हैं कॉलेज के उनके पास बीए के और बीएससी के अलग अलग ग्रुप हैं। तो जो ग्रेजुएशन का फर्स्ट ईयर का जो कोर्स है उसमें ये आनंदम सब्जेक्ट जो है वो शुरू हुआ है। अब एक और बात आती है कि इसके अंदर आपको जो फाइल जो है वो बनानी तो है ही, एक डायरी मेंटेन करनी है, उसको हम डायरी बोल सकते हैं कि एक डायरी मेंटेन करनी है, बनाए रखनी है। उस डायरी को हम किसी भी समय आपको मंगवा सकते हैं। फिर दूसरा बात, आपको अच्छा काम लग रहा है, जैसे मान लीजिए कि आपने पक्षियों को दाना डाल दिया, फिर आपने कोई जैसे मान लो गरीब की सहायता कर दी और ये आप काम कर रहे हो तो उसकी फ़ोटो भी खींच सकते हो और उसकी फ़ोटो खींच करके आप पर्सनल मुझे भेज सकते हो। आप यदि जो अच्छा काम कर रहे हो ना तो उसकी मैं जो फ़ोटो है ना वो अपलोड करूँगा, वो आगे तक जाएगी फ़ोटो और फिर आपको बहुत अच्छा यदि काम कर रहे हो तो आपको उसके लिए सम्मानित भी किया जाएगा। ये तो हो गया एक पर्सनल कार्य। फिर इसमें जैसे टोटल मिला करके लगभग सवा दो सौ या ढाई सौ बच्चे होते हैं ग्रुप के अंदर मेरे में, तो इसमें जो है मैं बच्चों के बारह बारह के एक और छोटे ग्रुप बनाएँगे इसमें, उसमें एक को लीडर बना देंगे। तो वो क्या होता है, उस ग्रुप में प्रत्येक ग्रुप का जो बच्चा होगा जैसे वो लीडर होगा, लीडर उस उन सबको मतलब क्या है कि लीडरशिप में करेगा उन सब की। और साथ में वो जो एक ग्रुप बना रहे हैं ना दस से बारह स्टूडेंट्स का, मैं जहाँ तक है बारह स्टूडेंट्स का एक ग्रुप बनाऊँगा, तो वो जो ग्रुप है उस ग्रुप को एक प्रोजेक्ट दिया जाएगा। प्रोजेक्ट के अंदर आपको ये है कि आपको एक पूरा काम उसमें लिखना है। जैसे एक तो मैंने आपको डायरी वाला काम बता दिया कि आपको डायरी मेंटेन करनी है, उसमें तो रोजाना का काम लिखना है। एक प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट एक ग्रुप को एक प्रोजेक्ट मिलेगा, डायरी तो सभी बच्चों के पास होगी, और एक ग्रुप को क्या मिलेगा, एक प्रोजेक्ट मिलेगा। अब एक प्रोजेक्ट का मतलब ये है कि एक इस प्रकार का काम मिलेगा, जैसे मान लीजिए पहला ग्रुप है, हम जैसे मान लीजिए आप सपोज कीजिए कि 120 बच्चे हैं और 12-12 बच्चों के ग्रुप बनाने, तो 10 ग्रुप हो गए ना, तो 10 ग्रुप हो गया। तो जैसे मान लो पहला ग्रुप है, तो पहले ग्रुप बच्चों को मैंने दे दिया वृक्षारोपण। तो वृक्षारोपण के अंदर आपको दो चीजें करनी है कि जैसे मान लीजिए उसमें आप लिखोगे ना, तो एक तो आपको तैयार करनी होती है सिनॉप्सिस और रिपोर्ट, जैसे मान लीजिए सिनॉप्सिस तैयार करनी है और उसके बाद आपको उसकी पूरी जो है जो प्रोजेक्ट है उसके बारे में डिटेल लिखनी होती है। तो सिनॉप्सिस के, के अंदर तो आपको एक रूपरेखा तैयार करनी है कि आपने वृक्षारोपण करने के लिए क्या किया, क्यों जरूरत पड़ी, कहाँ पर की कर रहे हो, कैसे करोगे, कौन से वृक्षों का करोगे, ये जो चीज़ें लिखनी होती है ना वो तो आ जाएगी सिनॉप्सिस के अंदर। तो एक तो आपको सिनॉप्सिस का मैटर उसके अंदर करना पड़ता है प्रोजेक्ट के अंदर, और उसके बाद जो प्रोजेक्ट जैसे आपने वृक्षारोपण ले लिया तो आप आपने क्या किया, कैसे किया, उसकी जो रिपोर्ट होती है ना वो होगी। तो एक जो ग्रुप जो ये तो अपना एक तो सबका ग्रुप है जो जो बच्चों का है 200 प्लस बच्चों का ग्रुप बनेगा, अभी उसमें लगभग सवा सौ या डेढ़ सौ बच्चे हैं, ये 200 क्रॉस करेंगे। और उसके बाद जो ग्रुप जो बनेंगे वो बारह-बारह बच्चों का ग्रुप बनेगा, उसमें प्रत्येक ग्रुप का एक प्रोजेक्ट होगा। मैं प्रत्येक ग्रुप को एक प्रोजेक्ट दे दूँगा और जो बच्चे हैं वो आप अपने कंफर्म कर लेंगे थोड़ा सा कि कौन से ग्रुप को कौन सा मिलने वाला है, और उसके बाद उसके बारे में बात बातचीत करेंगे। तो ये तो आनंदम सब्जेक्ट से रिलेटेड जो चीज़ थी जिसके बारे में जो बच्चे हैं काफ़ी उत्सुक हैं कि सर ये क्या किया जाएगा। दूसरी बात ये रही कि इसमें 100 नंबर का पेपर है, ये ये पेपर कितने नंबर का है, 100 नंबर का। तो 100 नंबर आपको जो फाइल है उसमें आपने कौन-कौन से कार्य किए, आप उसमें जो फाइल में फ़ोटो भी लगा सकते हो किसी की, अच्छा कार्य कर रहे हैं उनकी भी लगा सकते हो, और जो आप कार्य कर रहे हो ना उसकी फ़ोटो, ग्रुप की फ़ोटो है वो भी आप मुझे सेंड कर सकते हो। जैसे 5-6 बच्चे हैं जो बच्चे हैं, जैसे आपके गांव के अंदर जो सरकारी विद्यालय हैं या या जहाँ पर सार्वजनिक जगह हैं, वहाँ पर जैसे मान लीजिए कि आपके वो पेड़ पौधे लगे हुए हैं या साफ़ सफ़ाई नहीं है या आप किसी को समझा रहे हो या पेड़ पौधे जो हैं उनको पानी वगैरह दे रहे हो, तो ये जो चीज़ें हैं ना, इसकी आप फ़ोटो आप मुझे भेज सकते हो जो मैं आप अपलोड कर दूँगा। दूसरी जो गाइडलाइन है वो इसी से संबंधित है, जो गाइडलाइन जारी की गई थी वो मैं भी पढ़ के आपको बता देता हूँ कि क्या क्या गाइडलाइन थी। जैसे इसके अंदर लिखा हुआ है, ये जो आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कि जो आनंदम कार्यक्रम है जो मैंने आपको बताया है शॉर्ट में, उसी का भाग है। क्या लिखा है इसने कि सत्र 2020-21 के लिए आनंदम विषय से संबंधित गतिविधियों के के लिए आयुक्तालय से प्राप्त कुछ दिशा निर्देश हैं। उस दिशा निर्देशों में क्या है कि जब तक विद्यार्थियों का महाविद्यालय में नियमित आना प्रारंभ न हो तब तक यह विषय ऑनलाइन माध्यम से जारी रहेगा। जैसे हम अब कर रहे हैं ना, ऑनलाइन ही कर रहे हैं सारा काम, तो ऑनलाइन जारी रहेगा। अतः सभी विषयों के मेंटोर, मेंटोर हम होते हैं, अपनी अपनी कक्षाओं के आनंदम विषयों के लिए अविलंब व्हाट्सएप ग्रुप अवश्य बना लें। व्हाट्सएप ग्रुप हमारा बन ही चुका है ताकि इस विषय की गतिविधियों का सुचारू रूप से संचालन हो सके। आनंदम एक नया विषय है, मैंने आपको पहले अवगत करा दिया इसके बारे में, जो वर्तमान सत्र में स्नातक प्रथम वर्ष और स्नातकोत्तर पूर्वार्ध यानी कि एम ए फ़र्स्ट ईयर या प्रीवियस के छात्रों पर अनिवार्य विषय के रूप में लागू होगा। यह सौ अंक का होगा और जिसके अंक निर्धारण के मापदंड आयुक्तालय द्वारा प्रेषित किए गए हैं, जो आप सभी अच्छे से देखकर कृपया विद्यार्थियों तक पहुंचाएँ। हम आपको पहुंचा देंगे। जैसे मान लीजिए ये कह रहे हैं ना कि प्रत्येक जो ग्रुप है उसका किस प्रकार आपके नंबर कैसे बनेंगे, फाइल के नंबर किस प्रकार बन रहे हैं, कौन सा कार्य कर रहे हो, किस प्रकार के आपके नंबर बन रहे हैं, फोटोज के क्या हैं, कैसे हैं, वो भी आपको एक वीडियो के जरिए आपको बता देंगे। विषय का उद्देश्य सामाजिक कार्यों के प्रति छात्रों में रचनात्मक शोध सोच विकसित करना है। रचनात्मक सोच विकसित करना यानी कि अच्छी सोच हो। देखो आप जैसे मान लीजिए एक बच्चा है और वो वो बच्चा कुछ गलत कार्य कर रहा है। जैसे मान लीजिए अब मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे मान लीजिए कोई घूम रहा है इधर उधर, किसी ने कांच तोड़ दिया, कोई किसी ने कोई पंखा तोड़ दिया, कोई सार्वजनिक स्थान पर फेंक रहा है, किसी ने जैसे मैं कई जगह देखता हूँ कि बोर्ड पे नाम लिखा हुआ है किसी के, जैसे किलोमीटर लिखा हुआ है नाम, और किलोमीटर के अंदर नीचे लिखा हुआ है नब्बे किलोमीटर ये दूरी है, और आप उसको एक एक लगा करके एक सौ नब्बे किलोमीटर की दूरी कर देते हो, या नब्बे किलोमीटर की दूरी है उसको आप जीरो किसी बच्चे ने हटा दिया और वो नौ किलोमीटर कर दिया, तो ये गलत कार्य है। तो इसको आप समझाओगे तो उसमें क्या है कि बच्चे में सोच विकसित हो जाएगी पूरे दिन में कि अच्छा कार्य लिखना है तो वो अच्छा कार्य करेगा, वो गलत कार्य नहीं करेगा। समझ में बात? तो ये इसने लिखा हुआ है कि विषय का उद्देश्य सामाजिक कार्यों के प्रति छात्रों में रचनात्मक सोच विकसित करना है ताकि छात्र छात्राएँ संवेदनशीलता के साथ सम, समाज की समस्याओं के समाधान में सहयोग कर सके। अब क्या है कि समाज में भी काफी समस्याएँ हैं, उन समाज की समस्याओं को भी हमें दूर करना है, क्योंकि अपने पढ़े लिखे हैं, पढ़े लिखे लोग ही समाज जो हैं उसको ऊपर उठा सकते हैं। पढ़ाई एक ऐसा जरिए है जिसके द्वारा हम ऊपर उठा सकते हैं उसको।
मेंटोर यानी कि हम विद्यार्थियों को प्रतिदिन प्रेरणादायक संदेश देंगे। हम आपको संदेश देते हैं, जैसे मैं आपको संदेश ये दूँ कि जैसे मान लीजिए सबसे पहले आप उठें, माता पिता को चरण स्पर्श कीजिए। आपके पास आपके माता पिता नहीं है, मान लो कहीं पर रह रहे हैं दूसरी जगह, तो आप मन में भी आप अपने माता पिता का स्मरण कर सकते हैं। उसके बाद आप उठेंगे, फिर आप जो जो भी क्रिया चीज़ें हैं वो कीजिए। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, उनका सम्मान कीजिए, आदर कीजिए, पढ़े लिखे लोगों हैं, उन लोगों हैं, उनके संपर्क में रहिए, नशा प्रवृत्ति का त्याग कीजिए। जो ऐसी चीज़ें हैं, आप ये चीज़ें जो है ना, ये मतलब प्रेरणादायक चीज़ें हैं जो हम आपको बता रहे हैं एक गुरु होने के नाते, उसी प्रकार आप भी आगे पहुंचा सकते हैं। आगे चौथा पॉइंट पढ़ते हैं हम कि आनंदम का पाठ्यक्रम दो आधा, आधारों पर निर्धारित होगा, जो निम्न प्रकार से होगा। सामूहिक स्तर पर की जाने वाली गतिविधियां, ये मैंने आपको बताया था अभी कि ग्रुप बनेंगे, जैसे दस का बनेगा या बारह का बनेगा या आठ आठ का बनेगा। आठ से बारह छात्राओं का समूह मेंटोर द्वारा बनाया जाए और प्रत्येक समूह के एक नेता का चयन किया जाए। जैसे मैंने आपको बताया था ना कि एक ग्रुप बनेगा और उसका एक लीडर होगा। प्रत्येक कक्षा के व्हाट्सएप ग्रुप में इन छात्रों के नाम और उसके नेता यानी कि लीडर का नाम, मोबाइल नंबर सहित डाला जाए, ताकि विद्यार्थियों, विद्यार्थी जो है ना एक दूसरे से सामूहिक गतिविधियों के लिए संपर्क कर सकें और अपना सामूहिक प्रोजेक्ट कुशलता से पूरा कर सकें, जो कि प्रत्येक कक्षा में मेंटोर द्वारा दिया जाएगा। मेंटोर अपना व्हाट्सएप ग्रुप में विद्यार्थियों के सभी दिशा निर्देश और आवश्यकता अनुसार प्रारूप आदि भेजते रहेंगे। प्रत्येक ग्रुप को सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस लिखना था इनको, इक्कीस के लिए एक सामुदायिक सेवा में परियोजना में पूर्ण रूप पूर्ण करने हेतु दी जाएगी। सामुदायिक सेवा परियोजना हेतु विषय चयन करने के लिए आयुक्तालय द्वारा प्राप्त सूची भी भेजी जा रही है। जो ये, ये जो चीजें हैं ना, ये मैं आपको ग्रुप में एक बार फिर एक वीडियो डाल करके उसके बारे में पूरी बता दूंगा। आयुक्तालय के निर्देशों के अनुसार दिनांक सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार बीस तक जो अभी जस्ट ही गई है, सामुदायिक सेवा परियोजना विद्यार्थियों से पूर्ण कराने की रूपरेखा अवश्य तैयार कर ली जाए। ये हमने हम कर रहे हैं, महीने के ये प्रोग्रेस में चल रहा है, सारा कार्य प्रोसेस में चल रहा है। महीने के अंतिम सप्ताह में, महीने का जो अंतिम सप्ताह होता है ना, उसमें अपने करते हैं आनंदम दिवस मनाया जाता है। जैसे लास्ट वीक होता है ना, मंथ का लास्ट वीक, उसमें मनाया जाएगा। और उसमें मेंटोर विद्यार्थियों समूह द्वारा की जा रही गतिविधियों के बारे में बताएंगे। जैसे मान लीजिए आपने कौन सा किया इस महीने, जो जो काम करोगे ना, अभी जैसे दिसंबर चल रहा है तो दिसंबर के लास्ट वीक में जो आ, हमारी जो मीटिंग होगी उसमें आपने क्या काम किया, आपकी मैं मंगवा सकता हूँ। जैसे अभी मैं आपको काम दूंगा, जो आपको काम दे रहा हूँ वो आप दिसंबर के अंदर जो लास्ट वीक है उसके अंदर काम करके मैं आपसे मंगवाऊंगा, वो कर उसमें करेंगे। इसके हिसाब से नोडल अधिकारी जो अपने जो अग्रवाल सर हैं, नोडल अधिकारी को सभी मेंटोर समूह गतिविधियों की मासिक रिपोर्ट यानी कि फोटोग्राफ युक्त, मैंने आपको बताया था ना अभी, फोटोग्राफ के साथ यदि हो सके तो प्रत्येक महीने के अंतिम कार्य दिवस के दो दिन पहले पूर्व अवश्य प्रस्तुत कर दें, जिससे आगे आयुक्तालय में भिजवाई जा सके। मैंने आपको कहा था ना कि आपकी जो फोटोएं वगैरह आएंगी वो अच्छी फोटोएं आनी चाहिए, आप अच्छा कार्य करते हुए, ताकि आपकी फोटो है ना आगे आयुक्तालय जयपुर तक भेजी जाएंगी। तो अच्छा कार्य करें सभी विद्यार्थियों द्वारा की गई गतिविधियों की तस्वीरें, मीडिया कवरेज और एनजीओ के प्रमाण पत्र के लिए मेंटोर निर्देशित निर्देशित करें। मेंटोर द्वारा तैयार रूपरेखा यानी कि सिनॉप्सिस, जो रूपरेखा की किस प्रकार हम बना रहे हैं, तथा रिपोर्ट का प्रारूप विद्यार्थियों के साथ साझा किया जाए और उन्हें यह बताया जाए कि रिपोर्ट और सिनॉप्सिस को कैसे तैयार करना है। ये हम आपको बता ही रहे हैं, अभी आपको मैंने बताया था, क्योंकि इसी आधार पर उनका अंकों के लिए मूल्यांकन किया जाएगा कि आपको जो सौ अंक हैं वो कैसे दिए जाएंगे। व्यक्तिगत स्तर की गतिविधियां जो हैं वो, जैसे आपको मैंने बताया था ना कि पर्सनल भी व्यक्ति कर सकता है, पर्सनल जो स्टूडेंट करेगा। प्रत्येक विद्यार्थी को एक डायरी बनानी है जिसमें वे प्रतिदिन अपने द्वारा किए जाने वाले अच्छे कार्यों का रिकॉर्ड रखेंगे और समूह प्रोजेक्ट के साथ इसे भी अपनी कक्षा के प्रभारी मेंटोर को जमा कराएंगे। मैंने आपको बताया था ना कि आपको एक डायरी बनानी है, आप स्पाइरल बाइंडिंग वाले पेज जो है ना ए फोर साइज की वो ले लीजिए और उसमें आप कर लीजिए। लिखित परीक्षा नहीं होगी इसमें, इसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसमें जो रिटर्न टेस्ट नहीं होगा। यह प्रैक्टिकल विषय है जिसमें आपको जो डायरी बनाई हुई है वो जो आप कार्य कर रहे हो, जिसके आपने फोटो वगैरह ली है, कौन कौन सा कार्य किए वास्तव में, उसका मूल्यांकन व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के आधार पर होगा। मार्कशीट में मार्क्स या ग्रेड विश्वविद्यालय के नियमों के अनुसार आपके नंबर जो है सौ नंबर का मैंने आपको बताया, उस सौ नंबर के आधार पर आपकी ग्रेड आएगी कि कौन सी ग्रेड आई है आपकी, first grade, second grade, third grade, जो भी आपकी ग्रेडिंग आ जाएगी, ए बी सी जो ग्रेड है वो भी आ सकती है, आपके मार्क्स हैं सौ में से दर्शाए जाएंगे। विषय में अंक कुल प्रतिशत में शामिल होंगे, ये इंपॉर्टेंट बात है अभी आप देख लो। विषय के अंक है ना कुल परसेंटेज में आपके शामिल होंगे, आपके जो परसेंटेज जो बनती है लास्ट में वो इसमें शामिल होंगे। मेंटोर को अपनी व्हाट्सएप ग्रुप में विद्यार्थियों के संबंध में रजिस्टर वगैरह भी का भी संधारण करना है। हमने जो रजिस्टर बना रखा है आपका, सब सभी विद्यार्थियों का जो मैंने आपको लिस्ट डाली थी ना, उन सभी विद्यार्थियों के नाम मेरे पास हैं, सबके जो मोबाइल नंबर पास हैं, तो सभी बच्चे जो है ना उससे जुड़े हुए हैं। महाविद्यालय की समस्त सारणी में आनंद का प्रतिदिन तीस मिनट का एक, अब जब क्लासें शुरू हो जाएंगी ना आपकी, तो इसमें तीस मिनट का डेली एक पीरियड भी होगा। ये आयुक्तालय की गाइडलाइन के संबंध में संक्षिप्त दिशा निर्देश हैं। सभी संबंधित अधिकारी महाविद्यालय की ऑफिशियल साइट पर भेजे जाने वाली गाइडलाइन को आप पढ़ लें। तो ये सारी चीज़ें आपके समझ में आ गई होंगी कि ये जो है ना अपने को किस प्रकार करना है। और फिर भी यदि कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो फिर आप मुझे पर्सनल जो आपको नंबर भी दिए गए हैं इस ग्रुप में, आपको इस ग्रुप से हटना नहीं है। अब देखिए कुछ बच्चे ऐसे हैं जो इस ग्रुप में जुड़े हुए नहीं हैं, फिर भी आपको मैं बार-बार जो है ग्रुप का जो ग्रुप के इस प्रकार का लिंक जो है वो भेज रहा हूँ, उस लिंक के द्वारा आप जुड़े रहिए, ठीक है। Thank you student.